जय हिंद दोस्तों, अगर आपने Kalki मूवी देखी है या फिर उसके बारे में सुना भी है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। Kalki 2898 AD movie Indian cinema के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। Kalki मूवी Indian mythology से इंस्पायर्ड है। ये कलयुग में भगवान विष्णु के अवतार Kalki के बारे में है। Kalki भारत की पहली प्रॉपर dystopian movie है, जिसका एस्टिमेटेड बजट 600 करोड़ है, जो इसे भारत की अब तक की मोस्ट एक्सपेंसिव मूवी भी बनाता है। और आज हम इसी मूवी के बारे में डिटेल्स में जानेंगे। जैसे ये मूवी एक Dystopian World में सेट है, लेकिन आखिर Dystopian World क्या होता है, इस मूवी का नाम Kalki 2898 AD ही क्यों है, साथ ही हम इस मूवी के सभी Characters के बारे में भी डिटेल्स में जानेंगे और अंत में ये मूवी Indian cinema के लिए इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, सबके बारे में इस वीडियो में डिटेल्स में जानेंगे। Kalki 2898 AD ये मूवी एक Dystopian World में सेट है। दरअसल दोस्तों, Dystopian World ग्रीक लैंग्वेज के डिस, जिसका मतलब होता है बैड यानी बुरा, और टोपोस जिसका मतलब होता है प्लेस यानी एक स्थान, और इन दोनों शब्दों डिस एंड टोपोस को मिलाकर डिस्टोपिया वर्ड बना, जिसका मतलब होता है बुरा स्थान। साथ ही डिस्टोपिया वर्ड का ऑपोजिट होता है यूटोपिया, जिसका मतलब होता है परफेक्ट प्लेस, और डिस्टोपिया का एडजेक्टिव है डिस्टोपियन। तो अगर अब हम Dystopian society का मतलब समझें, ये एक ऐसी futuristic बट अथॉरिटेरियन दुनिया को दर्शाता है जहां पर लोगों के पास कोई फ्री will नहीं है, बस कुछ लोग ही उस दुनिया को कंट्रोल करते हैं, बाकी सब या तो गुलाम होते हैं या फिर उन हाई लेवल लोगों के लिए काम करने वाले लोग होते हैं। आम लोगों के लिए एक अच्छी जिंदगी जीना बस एक सपना ही होता है। एक अच्छी जिंदगी जीना तो क्या, हर दिन की बेसिक नीड्स के लिए भी उन्हें तड़पना और लड़ना पड़ता है। एक Dystopian society को आप इस तरह डिफाइन कर सकते हैं। लोगों को कंट्रोल करने के लिए प्रोपोगंडास फैलाए जाते हैं, information, independent thought and freedom को कंप्लीटली रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है, ताकि वहां पर रहने वाले लोग कुछ सोच और समझ ही नहीं पाएं, और ताकि जो इस दुनिया को कंट्रोल कर रहा है वो आसानी से उन पर हमेशा राज करता रहे, लाइक अ डिक्टेटर। और कंट्रोल करने वाले उस बीइंग को भगवान की तरह पूजने के लिए फोर्स किया जाता है। वहां पर रहने वाले लोगों पर हमेशा निगरानी रखी जाती है। उस दुनिया के सिटीजन्स को स्लेव्स की तरह रखा जाता है। किसी भी इंसान की खुद की कोई प्योर आइडेंटिटी नहीं होती, बस वो लोग एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन क्यों ये किसी को पता नहीं होता है। अगर कोई उस दुनिया पर सवाल उठाने की कोशिश करता है तो उसे वहीं के लोगों के द्वारा खत्म करवा दिया जाता है, यानी वहां पर रहने वाले सिटीजन्स के द्वारा ही उन सिटीजन्स में ये डर फैला दिया जाता है कि अगर उन्होंने इस दुनिया पर किसी भी तरह का सवाल उठाया तो उनका मरना तय होगा। और उस दुनिया के रिसोर्सेज और नेचर को भी लगभग पूरी तरह से खत्म कर दिया जाता है। ये दुनिया एक बंजर रेगिस्तान में बने शहर की तरह होती है और इसी कारण यहाँ पर लोग हमेशा कुपोषित और अनेक रोगों से घिरे हुए रहते हैं और हर एक छोटी से छोटी चीज के लिए भी मरने और मारने को तैयार रहते हैं। इसी कुपोषण के कारण यहाँ पर ज्यादातर महिलाएं अपनी माँ बनने की एबिलिटी भी खो देती हैं और इसीलिए इस दुनिया में लोगों के पॉपुलेशन को बढ़ाने के लिए ह्यूमन क्लोन्स भी बनाए जाते हैं। और एक ऐसी ही दुनिया हमें Kalki मूवी में भी देखने को मिलती है। इस मूवी में भी हम देख सकते हैं एक बिल्कुल ऐसी ही दुनिया जहां पर लोगों को गुलामों की तरह रखा जाता है। जो भी इस दुनिया पर सवाल उठाता है या खिलाफ होता है उसे वहीं रहने वाले लोगों के द्वारा खत्म करवा दिया जाता है। और Kalki मूवी की इस दुनिया में भी नेचर को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया गया है। और क्योंकि ये मूवी Hindu mythology में कलयुग में अवतरित होने वाले Kalki भगवान के ऊपर बेस्ड है, तो ये भी जानते हैं इस मूवी में हमारी दुनिया को ऐसा क्यों दिखाया गया है। Hindu mythology के अकॉर्डिंग समय चार युगों से मिलकर बना है, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग, जिसमें हर युग में भगवान पृथ्वी पर जन्म लेकर पृथ्वी से बुराई का अंत करके अगले युग की स्थापना करते हैं। हर युग के बीतने के साथ ही बुराई बढ़ती जाती है, जिसके कारण हर एक युग में भगवान पृथ्वी पर जन्म लेकर बुराई को खत्म करते हैं। त्रेता युग में श्री राम, द्वापर युग में श्री कृष्ण और आखिरी में कलयुग में Kalki अवतार लेकर भगवान दुनिया से बुराई का अंत करेंगे। कलयुग सभी युगों में आखिरी और सबसे बुरा युग माना जाता है। कलयुग में बुराई अपने चरम पर होगी, जिसके लिए भगवान विष्णु के दसवें और आखिरी अवतार Kalki कलयुग के अंत में पृथ्वी पर जन्म लेंगे और पृथ्वी से बुराई को खत्म करके फिर से सतयुग की स्थापना करेंगे। और इस सबको Kalki 2898 AD मूवी में बड़ी ही खूबसूरती के साथ दिखाया गया है। कलयुग में बुराई के अपने चरम पर होने के कारण ही इस मूवी में एक Dystopian World को दिखाया गया है। इस मूवी का नाम भी अपने आप में ही बहुत खास है, क्योंकि ये मूवी महाभारत के 6000 इयर्स के बाद की दुनिया को दिखाती है। यहाँ पर महाभारत का समय 3102 BCE लिया गया है, मतलब फर्स्ट सेंचुरी से भी 3102 इयर्स पहले, जिसमें अगर हम 6000 इयर्स जोड़ें तो वो 2898 AD होता है। वैसे तो ये मूवी कलयुग के अंत में प्लेस करती है, लेकिन इसका महाभारत के साथ भी एक गहरा कनेक्शन है। ये कनेक्शन इस मूवी के Characters के साथ भी बहुत गहरा है। इस मूवी में हमें कई बड़े-बड़े एक्टर्स मेन कास्ट में देखने को मिलेंगे, जिसमें मेन लीड प्रभास, जो हमें एक बाउंटी हंटर के कैरेक्टर के रूप में देखने को मिलेंगे। बाउंटी हंटर वो इंसान होता है जो पैसे लेकर किसी कंपनी या इंसान के लिए किसी को पकड़ने का काम करता है और उस भागे हुए इंसान को बाउंटी कहा जाता है। हालांकि बाउंटी हंटर की उस इंसान से जिसे वो पकड़ता है उससे कोई पर्सनल दुश्मनी होना जरूरी नहीं है। एक बाउंटी हंटर का काम ही यही होता है। और Kalki मूवी में प्रभास हमें एक ऐसे ही बाउंटी हंटर के कैरेक्टर के रूप में देखने को मिलेंगे। लेकिन इस मूवी के अंत में आपको पता चलेगा प्रभास का कैरेक्टर असल में एक बाउंटी हंटर नहीं बल्कि वो कर्ण का पुनर्जन्म है। अब कर्ण के बारे में अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं, ये महाभारत के सबसे बड़े योद्धाओं में से एक थे। इवन कर्ण के सामने अर्जुन भी नहीं टिक पाते थे, लेकिन अर्जुन ने ही कर्ण को धोखे से युद्ध में मारा था। अब आपने महाभारत के बारे में सुना होगा तो आपको पता भी होगा कि अर्जुन ने कर्ण को कैसे मारा था। नहीं पता तो आप सर्च कर सकते, क्योंकि अगर मैं ये भी बताने बैठा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इसके बाद अमिताभ बच्चन एज अश्वत्थामा। दरअसल अमिताभ जी का कैरेक्टर इस मूवी में प्रभास के कैरेक्टर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अश्वत्थामा महाभारत के ही एक कैरेक्टर हैं। दरअसल अश्वत्थामा गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र हैं। गुरु द्रोणाचार्य ने भगवान शिव की तपस्या की और भगवान शिव से उनके जैसे ही एक पुत्र की मांग की थी, जिससे अश्वत्थामा को भगवान शिव का अंश भी कहा जाता है। अश्वत्थामा की जन्म के बाद रोने की आवाज एक अश्व यानी घोड़े की तरह थी, इसीलिए गुरु द्रोणाचार्य ने अपने पुत्र का नाम अश्वत्थामा रखा था। उनके माथे पर एक मणि भी थी। कहा जाता है अश्वत्थामा का जन्म इसी मणि के साथ हुआ था। लेकिन गुरु द्रोणाचार्य के पास अपने पुत्र के अच्छे पालन पोषण के लिए पर्याप्त संपत्ति नहीं थी, क्योंकि द्रोणाचार्य को वेपन्स के बारे में डीप नॉलेज थी। इसीलिए पितामह भीष्म ने द्रोणाचार्य को कौरवों और पांडवों को शिक्षा देने और उनका गुरु बनने के लिए कहा, जिससे गुरु द्रोणाचार्य की धन संपत्ति की प्रॉब्लम भी खत्म हो गई। पांडवों और कौरवों की शिक्षा के समय ही दुर्योधन ने अश्वत्थामा के कौशल को देखते हुए उसको अपना मित्र बना लिया और इसी कारण महाभारत के समय अश्वत्थामा कौरवों के साथ और पांडवों के खिलाफ लड़े थे। लेकिन Kalki मूवी तो महाभारत के सिक्स थाउजेंड ईयर्स के बाद के टाइम में प्लेस करती है, तो अश्वत्थामा महाभारत के समय से अब तक छह हजार साल से कैसे जीवित है, इसकी भी एक कहानी है। दरअसल दोस्तों, महाभारत के समय जब पांडवों को गुरु द्रोणाचार्य को हराना मुश्किल हो रहा था, तब वो श्री कृष्ण के कहने पर एक चाल चलते हैं। पांडव एक हाथी को मार देते हैं जिसका नाम अश्वत्थामा ही था और गुरु द्रोणाचार्य से कहते हैं हमने अश्वत्थामा को मार दिया, जिस पर गुरु द्रोणाचार्य युधिष्ठिर से पूछते हैं। गुरु द्रोणाचार्य ने युधिष्ठिर से इसीलिए पूछा था क्योंकि युधिष्ठिर कभी झूठ नहीं बोलते थे, और जब युधिष्ठिर ने भी अश्वत्थामा के मरने की बात को कह दिया तब द्रोणाचार्य दुखी हो गए और अपने सभी वेपन्स छोड़ दिए और वहीं जमीन पर बैठ गए। इस मौके का फायदा उठाकर पांडवों की सेना में से द्रौपदी के भाई धृष्टद्युम्न ने द्रोणाचार्य को मार दिया। लेकिन जब ये बात अश्वत्थामा को पता चली तो वो क्रोधित हो गए और उसके बाद एक रात को अश्वत्थामा पांडवों के शिविर में गए और शिविर में जाने से पहले अश्वत्थामा ने भगवान शिव की आराधना भी की थी और भगवान शिव के आशीर्वाद लेने के कारण अश्वत्थामा अपने रौद्र रूप में आ गए, जिससे उनकी स्ट्रेंथ कई गुना बढ़ गई और जिसके बाद अश्वत्थामा के सामने जो भी आया उन्होंने उसे मार दिया। वहीं पर जब अश्वत्थामा एक तंबू में घुसे तब वहां पर पांच लोग सोए हुए थे और अश्वत्थामा ने उन्हें पांडव समझकर मार दिया, लेकिन वो पांडव नहीं बल्कि उनके पुत्र थे। सुबह पांडव अपने शिविर में वापस आने पर वहां का हाल देखकर चौंक गए और जब उन्होंने अपने पुत्रों को मरा हुआ देखा तब सभी पांडव क्रोध से भर गए। जब उन्हें पता चला ये सब अश्वत्थामा ने किया है तब सभी पांडव अश्वत्थामा को मारने के लिए चल दिए। जब सभी पांडव और अश्वत्थामा आमने सामने आए तब पांडव अश्वत्थामा को मारना चाहते थे। यहाँ पर अश्वत्थामा भी कंफ्यूजन में थे। उन्हें दुख भी था कि उन्होंने पांडवों के पुत्रों को मारा, ना कि पांडवों को, और क्रोध भी क्योंकि पांडव जिन्होंने धोखे से उनके पिता द्रोणाचार्य को मारा था और क्योंकि यहाँ पर सभी पांडव एक साथ उनके सामने थे तो उन्होंने अपने गुस्से और अपने बचाव की भावना में आकर पांडवों पर ब्रह्मास्त्र चला दिया और जिसके जवाब में अर्जुन ने भी अपना ब्रह्मास्त्र चला दिया, जिसे देखकर वेद व्यास जी उनके सामने प्रकट हुए और उन्हें बताया कि दोनों ब्रह्मास्त्रों के आपस में टकराने के कारण कितना भयंकर डिस्ट्रक्शन हो सकता है। वेद व्यास जी ने अर्जुन और अश्वत्थामा को अपने अपने ब्रह्मास्त्र वापस लेने को कहा। यहाँ पर अर्जुन ने तो अपना ब्रह्मास्त्र वापस ले लिया, लेकिन अश्वत्थामा को ब्रह्मास्त्र वापस लेना नहीं आता था, जिसके बाद वेद व्यास जी ने उस ब्रह्मास्त्र की दिशा को बदलने को कहा। अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र की दिशा तो बदल दी, लेकिन क्योंकि अश्वत्थामा अभी भी पांडवों से क्रोधित थे इसीलिए अश्वत्थामा ने अपना ब्रह्मास्त्र अर्जुन के बेटे अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा के गर्भ पर चला दिया, जिससे उत्तरा के गर्भ में जो बच्चा था वो मर जाता है, जिसे देखकर श्री कृष्ण ने क्रोधित होकर अश्वत्थामा को श्राप दिया कि वो कलयुग के अंत तक पृथ्वी पर भटकते रहेंगे और उनका शरीर रोगों और छालों से भर जाएगा, जिनसे हमेशा खून और पस बहता रहेगा। उनके शरीर से हमेशा बदबू आएगी। इस श्राप के साथ ही श्री कृष्ण अश्वत्थामा से उनकी मणि भी छीन लेते हैं। हालांकि इसके बाद श्री कृष्ण ने उत्तरा के गर्भ में अश्वत्थामा के ब्रह्मास्त्र के इफेक्ट से मरे हुए बच्चे को वापस जीवित कर दिया था, लेकिन उस दिन के बाद से अश्वत्थामा अर्थ पर ही भटक रहे हैं और ये भी माना जाता है कि आज के मॉडर्न वर्ल्ड में भी अश्वत्थामा जीवित हैं और भगवान Kalki के जन्म लेने का इंतजार कर रहे हैं। ये थी अश्वत्थामा की कहानी। जिसके बाद दीपिका एज सम 80, यहाँ पर दीपिका Kalki की माता का कैरेक्टर प्ले करती हैं। वैसे तो Kalki पुराण के अकॉर्डिंग भगवान Kalki की माता का नाम सुमति होगा और इस मूवी में भी दीपिका का नाम सम 80, जो बस सुमति नाम का एक मॉडर्न वर्जन है। वैसे इस मूवी में संभाला जगह जहाँ पर भगवान Kalki का जन्म होगा उसे बड़ी ही खूबसूरती के साथ दिखाया गया है। कैसे ये जगह पूरी दुनिया से मैजिकली छिपी हुई है उसे भी दिखाया गया है। इसके बाद हमें देखने को मिलते हैं Kamal Haasan एज Supreme Yaskin. ये हमें इस मूवी में कली के रूप में देखने को मिलेंगे, जिनका नाम इस मूवी में सुप्रीम यास्किन रखा गया है। अगर आपको नहीं पता कली कौन है तो जैसा मैंने पहले बताया, हर युग में भगवान पृथ्वी पर जन्म लेते हैं और पृथ्वी से बुराई को खत्म करते हैं, जैसे त्रेता में रावण और द्वापर में कंस को मारकर, उसी तरह कलयुग में बुराई का कारण होगा कली, जिसे मारकर भगवान दुनिया से बुराई का अंत करके फिर से सतयुग की स्थापना करेंगे। Kalki अवतार का जन्म संभाला नाम की जगह पर होगा। मॉडर्न वर्ल्ड में अभी तो किसी को भी पूरी दुनिया में संभाला की लोकेशन के बारे में नहीं पता है, पर कहा जाता है कि संभाला हिमालय पर्वतों के बीच ही कहीं होगा। वैसे अगर आपको Kalki अवतार के बारे में डिटेल्स में जानना है तो आप Kalki पुराण के बारे में सर्च कर सकते हैं। और इन सभी Characters के अलावा इस मूवी में कुछ और इम्पोर्टेंट Characters हैं जो अच्छाई या बुराई में से किसी एक के साथ होंगे, लेकिन मेन Characters यही हैं। हालांकि इस मूवी में Kalki का किरदार कौन निभाएगा उसका अभी कोई पता नहीं है। तो चलिए अब इस मूवी की कहानी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इस मूवी में हमें एक डिस्टोपियन दुनिया दिखाई जाती है और इस दुनिया का ऐसा होने का कारण कॉम्प्लेक्स नाम का एक स्ट्रक्चर होता है जो उल्टे पिरामिड की तरह होता है। पूरी दुनिया को छोड़कर बस यही एक अच्छी रहने लायक जगह होती है, लेकिन इसी जगह ने इस दुनिया के सारे रिसोर्सेज और नेचर को डिस्ट्रॉय किया है। इस कॉम्प्लेक्स नाम की जगह पर सुप्रीम यास्किन राज करता है और प्रोबेबली यही कली हो सकता है। कली जो सुप्रीम यास्किन के शरीर में रहता है। यास्किन अपने शरीर के कमजोर होने के कारण एक एक्सपेरिमेंट के जरिए अपने आप को फिर से ताकतवर बनाना चाहता है, लेकिन जब उसे सम 80 के बच्चे में ऐसा शरीर मिलता है तभी वो वहां से भाग जाती है और ये पूरी मूवी सम 80 के उस बच्चे के अराउंड ही घूमती है। प्रभास का कैरेक्टर भैरवा जो एक बाउंटी हंटर है, वो काशी में रहता है। हाँ, ये वही भगवान शिव वाली काशी है। भैरवा कॉम्प्लेक्स में जाना चाहता है जिसके लिए उसे वन मिलियन यूनिट्स चाहिए। यूनिट्स इस दुनिया की करेंसी को कहा गया है। और तभी भैरवा को सम 80 जो कॉम्प्लेक्स से भागी हुई थी उसकी बाउंटी के बारे में पता चलता है, जिसके लिए उसे 5 मिलियन यूनिट्स भी मिल रहे थे। और यहीं से इस मूवी की असली कहानी शुरू होती है। भैरवा सम 80 को पकड़कर 1 मिलियन यूनिट्स पाना चाहता है, लेकिन अश्वत्थामा जो अपने श्राप के कारण अभी भी जिंदा हैं, वो भैरवा के इस मिशन की रुकावट बनते हैं। वो सम 80 के बच्चे की रक्षा करते हैं और आगे की कहानी अश्वत्थामा और भैरवा की इसी लड़ाई के बारे में है। ये इस मूवी के बारे में एक ओवरव्यू था। इस मूवी में हमें महाभारत से रिलेटेड बहुत से सीन्स और हिंट्स भी देखने को मिलते हैं, जैसे ये बड़े से पेड़ को सभी ने आसानी से नजरअंदाज कर दिया होगा, लेकिन ये अश्वत्था वृक्ष हो सकता है जिसके नीचे ही भगवान Kalki जन्म लेंगे। और यहाँ पर जो अश्वत्थामा और ये हाथी का सीन दिखाया गया है, शायद ये हाथी ही अश्वत्थामा हो सकता है, जिसका नाम लेकर पांडवों ने छल से गुरु द्रोण को मारा था। यहाँ पर ये कली के पीछे घूमती हुई ये पांच बॉल्स शायद रेफरेंस हो सकता है जिन पांच जगहों में कली का वास होता है। इसके साथ अर्जुन के गांडीव और कर्ण के विजय धनुष के बारे में तो इस मूवी में खुलकर बताया गया है। अब आप कमेंट्स में बताइए आपने ये मूवी देखी है या नहीं। अगर देखी है तो आपने इस मूवी में महाभारत की कौन सी डिटेल नोटिस की और आपके इस मूवी के बारे में क्या विचार हैं। वैसे इस मूवी के और भी पार्ट्स आएंगे तो इसके बारे में भी आप अपने विचार कमेंट्स में हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। जय हिंद।